दोस्तों, आज के इस video में मैं आप लोगों को two in one home theater के अंदर जो बीस तीस आईसी वाला किट लगा होता है, इस किट का बहुत ही आसानी से वायरिंग किस तरीके से किया जाता है, इसके ऊपर आपको डिटेल्स वायरिंग बताऊंगा। अगर आप वाकई में जानना चाहते हो तो इस तरीके का जो किट है इसका वायरिंग कनेक्शन के बारे में, तो इस video के नीचे जो आपको रेड बटन दिख रहा होगा उसको प्रेस करके रखिएगा। उसके साथ साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा होगा उसको भी प्रेस करके रखिएगा। इसमें क्या होगा कि जब भी मैं नया video डालूंगा आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएंगे। देखिए दोस्तों, मेरे पास दो अलग अलग डिज़ाइन का बीस तीस आईसी किट है, जिसके अंदर एक देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे जो जैक है वो दिया गया है, लेकिन इस किट के अंदर कोई भी जैक ऐसा नहीं दिया गया है, तो इसमें आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा वायरिंग कहाँ से करेंगे। जब कोई भी Home theater हमारे पास रिपेयरिंग करने के लिए आता है, उस समय क्या होता है कि बहुत सारे वायर्स जो है डिस्कनेक्ट हो जाता है, और क्योंकि Home theater के अंदर बहुत ही कम वायर दिया रहता है, इसलिए कौन सा कहाँ से छूट जाता है हमें पता नहीं चलता है। और अगर छूट जाए तो हमें किस तरीके से कहाँ पे कौन सा जो वायर लगाना है ये भी ढूंढना बहुत ही मुश्किल हो जाती है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से कौन कौन सा जगह पे कौन कौन सा वायरिंग आपको करना है। देखिए, basically two in one home theater का तीन ही वायरिंग होता है, एक तो इनपुट सिग्नल, दूसरा वॉल्यूम का और तीसरा बेस का। तो देखिए, मैं यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो ये जो आप देख रहे होंगे वेरिएबल रजिस्टर, ये बेसिकली वॉल्यूम के लिए यूज़ किया जाता है, और बेस के लिए जो यूज़ किया जाता है उसके अंदर आपको एक ही साइड ये देख सकते हो जो लेग्स है वो आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरीके से आपको कनेक्शन करना है। सबसे पहले आपको देखना होगा कि इनपुट, यानी कि इसके अंदर जो हम इनपुट सिग्नल देंगे, चाहे वो किसी ब्लूटूथ किट से आ रहा है या आपके मोबाइल फ़ोन से डायरेक्ट आ रहा है ऑक्स केबल के ज़रिए। तो देखिए मेरे पास ये जो किट है यहाँ पे देख सकते हो एक दो तीन चार पाँच और छः टोटल यहाँ पे कनेक्शन दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो मैं आपकी लेफ्ट साइड से मैं एक एक करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन कौन सा कनेक्शन कहाँ पे करना है। तो देखिए लेफ्ट में यानी कि यहाँ पे यहाँ पे जो कनेक्शन देख रहे होंगे, तो यहाँ पे ले लेता हूँ आपको यहाँ पे एक। के बाद जो दूसरा है मैं दूसरा कलर का ले लेता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में बहुत ही आसानी हो जाए। तो दूसरा मैंने ले लिया रेड, और तीसरा मैं ले लेता हूँ ब्लू, यहाँ पे देख सकते हो ग्रीन। तो ये देख सकते हो तीन अलग अलग ले लिया है, और और भी तीन जो अलग अलग कनेक्शन है ये भी मैं आपको ले लेता हूँ। सबसे पहले आपको चार नंबर का जो यानी कि कनेक्शन है, क्योंकि ये दोनों एक साथ जुड़े हुए हैं बोर्ड के अंदर, तो मैं इसको क्या करूँगा, इसको भी ब्लैक कर दूंगा क्योंकि ये दोनों एक साथ जुड़ा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो ये दोनों एक साथ जुड़ा हुआ है। उसके बगल में जो फिर से मैं आपको ले लेता हूँ रेड और ले लेता हूँ ये वाला ग्रीन। तो ये हमारा टोटल छः कनेक्शन आपको यहाँ से करना है, जो कि वॉल्यूम और बेस दोनों के लिए होगा। तो देखिए यहाँ पे जो पहला जो तीन वायर है, यानी कि हमारा जो पहला तीन वायर है, एक दो तीन, ये जो तीन है क्योंकि ये दोनों आपस में जुड़ा हुआ है, क्योंकि ये ग्राउंड इसलिए है, तो ये इसको आपको ग्राउंड में जोड़ देना है। और मान लीजिए आपके पास कोई ऐसा वॉल्यूम है जो कि बेस का है, उसका तीन आपको लेग देखने को मिलेंगे यहाँ पे, तो ये आपका नॉब जो कि घुमा रहा था। तो दोस्तों ये जो वायर है आपको जुड़ना है बेस वॉल्यूम का यहाँ पे, और दूसरा जो वायर है आपको जुड़ना है यहाँ पे, और तीसरा जो आपका ग्राउंड वाला है आपको ग्राउंड वाला जोड़ देना है आपको यहाँ पे। तो ये हो गया हमारा बेस का कनेक्शन हो गया। उसके बाद हमारा अगला जो वॉल्यूम का जो कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल का जो भी हमारा ये होता है उसके अंदर आपको टोटल छः देखने को मिलता है। तो मैं छः को यहाँ पे देख लेता हूँ कि एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसको मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं आपको ये हमारा वॉल्यूम कंट्रोल हो गया। तो ये हमारा छः लेग से जो कि आपको एक एक करके दिखाता हूँ। तो आपको क्या करना है कि ये जो चीज़ है यानी कि वॉल्यूम कंट्रोल के लिए ये यहाँ पे मैंने रखा हूँ। तो ये जो दो वायर है यहाँ पे, ये जो दो वायर है इसको आपस में जोड़ देना होगा। ये जो दो है आपस में जोड़ दोगे तो मैं इसको आपस में जोड़ देता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, ये वाला जो वायर है ग्राउंड वाला, ग्राउंड वाला को आपको यहाँ पे जोड़ देना है। जोड़ दिया आपने और बाकी दो बच गया। तो आपको क्या करना है, ये जो वायर है जो ग्रीन वाला वायर है आपको यहाँ पे, और रेड वाला जो वायर है आपको यहाँ पे जोड़ देना है, और बाकी दो बच गया। ये दो वायर आपको कहाँ से मिलेगा मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे आपको इनपुट करना होगा। चाहे आपके पास ऑक्स केबल है, ऑक्स केबल के जरिए यहाँ पे इनपुट कर सकते हो, या आपके पास कोई भी ब्लूटूथ किट है, मैं आपको किट के हिसाब से दिखा रहा हूँ। तो जो इनपुट होता है तो आप क्या कर सकते हो, आपको यहाँ पे तो हमारे पास जो छोटा वाला ब्लूटूथ किट होता है उस किट को मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। यहाँ पे ये जो हमारा किट है देख सकते हो, ये ब्लूटूथ छोटा वाला जो फिफ्टी रुपीज़ वाला होता है, तो उसके अंदर आपको एक दो तीन चार पाँच, यहाँ तो हमारा हो गया पॉजिटिव और नेगेटिव के लिए, और उसके बाद जो तीन हो गया हमारा आर एल और ग्राउंड। आर मतलब होता है राइट और एल मतलब होता है लेफ्ट और ग्राउंड मतलब होता है ग्राउंड। तो आपको क्या करना होगा, जो लेफ्ट है यहाँ पे देख सकते हो, एक को आपको यहाँ पे जोड़ देना है और दूसरे को आपको यहाँ से जोड़ देना है और ग्राउंड को आपको ग्राउंड के साथ जोड़ देना है। तो ये हमारा कनेक्शन हो चुका है। और अब बारी आता है कि हमारे किट के अंदर स्पीकर्स कहाँ कहाँ पे आपको लगाना होगा। तो देखिए आपको स्पीकर कहाँ पे आपको लगाना होगा आपको दिखा देता हूँ। तो इस किट के अंदर आपको जो बेस वाला जो स्पीकर होता है यानी कि जो ऊफर स्पीकर होता है वो आपको यहाँ पे जोड़ना है। दो जगह दिया गया है, आप देख सकते हो यहाँ पे जोड़ना है। अगर आपको पता नहीं चल रहा है कि कहाँ पे जोड़ना है तो इस आईसी का जो यहाँ पे देख सकते हो चार नंबर लेग है, उस लेग को ट्रैक करते हुए आपको जाना होगा और देखना होगा कि कौन सा यहाँ पे सोल्डर किया हुआ था। तो ये जो दो आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको बेस वाला लगा देना है। तो आप बात करते हैं कि जो हमारा एक्सटर्नल स्पीकर्स होते हैं जो कि हमें Home theater के साथ मिलता है। अगर two in one home theatre हुआ तो दो एक्सटर्नल स्पीकर मिलेंगे, अगर four in one home theatre हुआ तो हमें चार एक्सटर्नल स्पीकर मिलेंगे। तो क्योंकि ये two in one home theatre का किट है तो आपको क्या करना होगा, कि हमारे ये जो आईसी है, दो आईसी बच रहा है, इस आईसी का जो चार नंबर पिन है यहाँ पे देख सकते हो ये वाला, तो इस ट्रैक के अंदर आपको देखना होगा कहाँ पे वो जा रहा है। अगर उस ट्रैक के अंदर कोई रजिस्टर लगा हुआ है तो रजिस्टर के इनपुट पे आपको लगा देना है। अगर आपको रजिस्टर नहीं मिल रहा है तो आप डायरेक्ट भी यहाँ पे जुड़ सकते हो और दूसरे का भी आप यहाँ पे जुड़ सकते हो। तो आपका हो गया एक्सटर्नल स्पीकर का जो भी कनेक्शन। और अगर आपके पास कुछ इस तरीके का पिन आपको देखने को मिल रहा है तो आप यहाँ पे भी लगा सकते हो, लेफ्ट राइट एंड ग्राउंड। और ग्राउंड आप कहीं पे भी लगा सकते हो, ground and left and right आपको लगा देना होगा। तो आपका जो कंप्लीट कनेक्शन है वो हो जाएंगे। उसके बाद अगर बात करें हमें इस होम थिएटर के किट की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे कि यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो ऊपर का कनेक्शन यहाँ पे लगेगा, बेस का कनेक्शन यहाँ पे लगेगा, यानी कि हमने जो एक दो तीन नंबर पे लगाया इस जो वॉल्यूम को वो आपको यहाँ पे लगा देना तीन। और ये जो हमारा वॉल्यूम वाला जो हमारा जो भी कंट्रोल होगा वो आपको कहाँ लगाना है, हम बोर्ड को उल्टा करेंगे। उल्टा करके यहाँ पे जो दो नंबर वायर है वो हमारा हो गया लेफ्ट एंड राइट, जो भी आप कह सकते हो लेफ्ट एंड राइट के लिए आप लगा दोगे। उसके बाद लास्ट लास्ट वाला जो मैं आपको यहाँ पे ड्रॉ करके दिखा देता हूँ ताकि आपको बहुत ही आसानी से समझ में आए। तो यहाँ पे हमें पांच पॉइंट देखने को मिल रहा है, एक दो तीन चार पाँच। तो जो दो नंबर पॉइंट है ये हमारा हो गया एल के लिए, एल के लिए, और जो हमारा ये वाला हो गया हमारा आर के लिए, यानी कि ये वाला हो गया हमारा आर के लिए। तो अगर आपको यहाँ पे इस तरीके का वॉल्यूम को जोड़ना है तो सीधी सीधी बात है वही तरीके से आपको जोड़ देना है। जो आप दो वायर यहाँ से ली थी इस बोर्ड के अंदर, जो दो वायर आपने वॉल्यूम के लिए थी यहाँ से, यानी कि जो लास्ट वाला दो वायर है यहाँ से ली थी, इस बोर्ड के अंदर आपको लेना होगा यहाँ पे दो नंबर और लास्ट का जो पिन है वहाँ से आपको लेना होगा। उसके बाद आपको कनेक्शन कर देना होगा। और उसके बाद जो आपका जो एक्सटर्नल स्पीकर का कनेक्शन यहाँ पे आप देख रहे होंगे जैक लगा हुआ है, तो आप यहाँ से डायरेक्टली दे सकते हो। और जो इसके अंदर जो पावर सप्लाई के लिए जो बारह जीरो बारह का जो भी आउटपुट होता है आपको यहाँ पे जोड़ देना होगा। और अगर इस बोर्ड की बात करें तो आपको कहाँ पे जोड़ना होगा, यहाँ पे दो जो इस तरीके का जो हमारा कैपेसिटर लगा हुआ था वो मैं निकाल चुका हूँ। तो अगर आपको लगा होगा देखने को मिल जाएंगे, तो आपको यहाँ पे देख सकते हो ये बारह जीरो बारह आपको यहाँ पे लगा देना होगा। उसके बाद जो आपका कंप्लीट कनेक्शन है वो हो जाएगा। I think दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि होम थिएटर का जो किट होता है बीस तीस का, वो कनेक्शन किस तरीके से किया जाता है। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिए और इस प्रकार के और भी अगर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। मैं नेक्स्ट video में आपको इसका प्रैक्टिकल वीडियो दिखाऊंगा। Thank you guys video को आखिर तक देखने के लिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you, bye bye.